Hello everyone, welcome to all of you. और आज एक बहुत ही बेहतरीन और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बताने जा रहे हैं। आप अपनी कॉपी में, नोटबुक में ज़रूर नोट कर लीजिएगा इसको। That is the type of silkworm. बहुत तरीके के सिल्क पूछे जाते हैं और उनके साइंटिफिक नेम और उन पे उनका कौन सा होस्ट प्लांट है। अ, जैसा कि आप जानते हो, सबसे पहले हम आपको Silkworm के बारे में थोड़ी सी जानकारी देना चाहते हैं। Silkworm को हम लोग रेशम का कीड़ा भी कहते हैं, सिल्क मॉथ भी कह देते हैं, ठीक है, सिल्क मॉथ भी कह देते हैं। और ये, अ, क्लास इन, आप कह सकते हो कि, अ, ये आप कह सकते हो क्लास इंसेक्टा के ऑर्डर लेपिडोप्टेरा का मेंबर है। लेपिडोप्टेरा एक तरीके का ये इंसेक्ट है और ऑर्डर लेपिडोप्टेरा का मेंबर है, जिसको हम लोग रेशम का कीड़ा के नाम से भी जानते हैं। सिल्क मॉथ या सिल्क कल्चर को हम लोग Sericulture भी कहते हैं, Sericulture. और, अ, बहुत सारी चीज़ें इससे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि फर्स्ट जो फेरोमोन, अभी हमने पिछले लेक्चर में आपको फेरोमोन्स के बारे में बताया है, जो सबसे पहला फेरोमोन है बॉम्बिकॉल, वो इसी Bombyx mori Silkworm से या सिल्क मॉथ से ही जो है, आ, डिस्कवर किया गया था, सबसे फर्स्ट फेरोमोन। देखिए एक्चुअली सिल्क होता क्या है, सिल्क जिसको आप रेशम जानते हैं, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन भी पाई जाती है, अ, जो कि एक सेकेंडरी प्रोटीन होती है, बीटा हेलिकल प्रोटीन होती है, Sericin और फाइब्रो, फाइब्रोइन, ठीक है, Sericin और फाइब्रोइन, ये प्रोटीन्स भी पाए जाते हैं। अगर हम बात करते हैं कि, अ, सिल्क का सबसे बड़ा बिगेस्ट कल बिगेस्ट जो है, अ, सेंटर कौन है, तो मैसूर जो है सिल्क उत्पादन का सबसे बड़ा सेंटर माना जाता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो सिल्क है, अ, रेशम का कीड़ा, ये जो सिल्क जो है हमें कहाँ से ऑब्टेन होता है, तो ये जो लार्वा होते हैं सिल्क वर्म के, जो लार्वा होते हैं कैटरपिलर लार्वा, उनके सलिवरी ग्लैंड से सिक्रीट होने वाला उनका सलाइवा एक तरीके से है, ठीक है, जिसको हम लोग सिल्क के फॉर्म में एक्सट्रैक्ट करते हैं। इसकी बहुत सारी प्रोसेसिंग होती है, तब जाके हमें सिल्क ऑब्टेन होता है। अब बहुत तरीके के जो ये सिल्क मॉथ हैं, आ, ये बहुत ही आप कह सकते हो कि इनकी बहुत सारी वैरायटी हैं, बहुत सारे इनके आप कह सकते हो टाइप्स हैं, स्पीसीज हैं, जिसके बारे में हम आपको यहाँ पे डिस्कशन करने जा रहे हैं। जैसे मोस्ट कॉमन आपके पास है Mulberry Silkworm, है ना, मलबरी सिल्क यहाँ से ऑब्टेन करते हैं। इसका जो साइंटिफिक नेम है Bombyx mori है, Bombyx mori. और इसका जो होस्ट प्लांट है ये मलबरी की पत्तियों को खाते हैं, सहतूत की पत्तियों को खाते हैं।
Tussar Silkworm जिसको जहाँ से कोशा सिल्क भी ऑब्टेन करते हैं, इंपॉर्टेंट है, टसर सिल्क या कोसा सिल्क कहते हैं। Antheraea paphia से और जो इसका साइंटिफिक नेम है, और इसका जो होस्ट प्लांट है कॉमन, मोस्ट कॉमन तो ओक ही है, मोस्ट कॉमन ओक है जिसको क्वेरकस सुबेर कहते हैं, और बेर जुजूबे भी हो सकता है, फिग भी हो सकता है, ठीक है। Eri silkworm, Eri silkworm देखिए इससे कैस्टर सिल्क भी कहते हैं, अहिंसा सिल्क भी कहते हैं, पीस सिल्क भी कहते हैं, अरंडी सिल्क भी कहते हैं, नॉन वायलेंट सिल्क भी कहते हैं। अब इसके पीछे रीजन क्या है, यहाँ से देखो जब हम लोग सिल्क ऑब्टेन करते हैं तो हमें लार्वा को किल करना पड़ता है, लेकिन जो एरी सिल्क होता है इसको गांधी जी ने प्रमोट किया था और अहिंसा उनका परम धर्म था, तो उन्होंने इसको कहा, इससे जो है इसकी जो प्रोसेसिंग होती है इसमें कीड़े को बिना मारे जो है सिल्क को, अ, निकालने की प्रो-, जो है प्रोसेस थी, ठीक है। तो Eri silkworm, castor silk, अहिंसा सिल्क या फिर इसको आप कह सकते हो, अ, non violent silk, peace silk या अरंडी सिल्क कहते हैं। एटेकस रेसिनाई, और जिसका होस्ट प्लांट क्या है, कैस्टर है, रिसिनस है, ठीक। इसके अलावा ओक सिल्क Antheraea पर्नेई है, ओक सिल्क, और इसका मेन होस्ट प्लांट तो ओक या क्वेरकस ही है। मूगा सिल्क बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। जो मूगा सिल्क है एंथेरिया असामा भी दिया रहता है, Antheraea assamensis भी कहते हैं। इसका बहुत इंपॉर्टेंट होस्ट प्लांट है सोम प्लांट। सोम प्लांट को पर्सिया बॉम्बीसिना के नाम से भी जाना जाता है, पर्सिया बॉम्बीसिना के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ से मूगा सिल्क ऑब्टेन करते हैं। और लास्ट है फगर सिल्क या जाइंट सिल्क, जिसका साइंटिफिक नेम है, अ, एटेकस एटलस, और इसका जो होस्ट प्लांट है फाइकस कैरिका, जिसको अंजीर कहते हैं आप, और जुगलंस रेजिया। तो ये, ये सारे एक तरफ हमने होस्ट प्लांट लिखा है, साइंटिफिक नेम लिखा है और कॉमन नेम लिखा है। और ये बहुत बेहतरीन इंफॉर्मेशन है, आप इसको याद रखिएगा। हमने स्टार्टिंग में भी जो इंफॉर्मेशन आपको दी सिल्क के कल्चर को या उसके उत-, हम कह सकते हैं, आ, इसके कल्चर को, कल्टीवेशन को हम लोग Sericulture कहते हैं। सिल्क वर्म, सिल्क मॉथ, रेशम का कीड़ा, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर का है और बिगेस्ट सेंटर इसका बहुत बड़ा उत्पादन मैसूर में होता है, ठीक है ना। लाइफ साइकिल एक Silkworm की 40 से 45 दिन की होती है, बहुत ज़्यादा नहीं, जिसमें लार्वा बहुत, आप कह सकते हो कि जो इसके लार्वा हैं वही 30 से 35 दिन वही लार्वा फॉर्म में रहता है। एडल्ट में ये मुश्किल से हफ्ते भर में, हफ्ते भर रहता है एडल्ट। लार्वा के ही सलिवरी ग्लैंड से, अ, का सिक्रीशन होता है सिल्क, और, अ, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटीन होती है Sericin और फाइब्रोइन, जो कि आप कह सकते हो सेकेंडरी, अ, बीटा हेलिकल प्रोटीन है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, कितने तरीके के सिल्क हैं, ये सब आप जरूर नोट कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अगली किसी बेहतरीन वीडियो में, अ, तब तक के लिए सभी को शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट।